देवीपुर नाम की एक गांव में कमला अपने दो बेटे सुरेश और देवेश के साथ रहती थी। कमला के पति एक रोड एक्सीडेंट में मर गए थे। तभी से कमला अपने दोनों बेटों को अकेली ही पाल पोस कर बड़ा कर रही है। कमला की बड़ा बेटा सुरेश एक प्राइवेट कंपनी में काम करता था और उसकी छोटा बेटा कॉलेज में पढ़ता था। अच्छा खासा दिन गुजर रहा था। एक दिन कमला अपने बड़े बेटे सुरेश को कहने लगी, बेटा सुरेश, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है।
हाँ माँ, बोलो ना, क्या बात है?
तुम अब अच्छी नौकरी करने लगे हो, तनख्वाह भी अच्छी खासी मिलती है। अब तुम्हें शादी करके अपना घर बसा लेना चाहिए बेटा।
क्या तुम मेरे लिए लड़की देखी हो माँ?
नहीं बेटा, अगर तुम बोलोगे तो मैं लड़की ढूंढना शुरू करूंगी।
नहीं नहीं माँ, उसकी ज़रूरत नहीं है। मैं एक लड़की से बहुत प्यार करता हूँ और उसी से शादी करना चाहता हूँ।
अरे ये तो अच्छी बात है। ठीक है बेटा, उसे एक दिन घर पे बुलाओ।
ठीक है माँ, पर उसके मम्मी पापा कोई नहीं है, वो अकेली है।
ठीक है, कोई बात नहीं, तुम उसे शाम को ही घर पे बुलाओ। मैं भी तो देखूं मेरा बेटा कैसा लड़की पसंद किया है। सुरेश ने उसी दिन शाम को निर्मला को घर पे ले आया। शाम को निर्मला सुरेश के घर में आया। निर्मला को देखकर कमला का होश उड़ गया और कमला ने बोला, अरे सुरेश बेटा, इतनी लंबी लड़की, अरे ये तो हमारे घर की छत तक पहुंच जाएगी। अरे बेटी, तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम निर्मला है आंटी। वाह, बहुत अच्छी है। तुम्हें इस शादी से कोई ऐतराज तो नहीं है ना? नहीं आंटी जी। कमला ने निर्मला को देखकर मन ही मन में आनंद हुआ और बोली, कितनी लंबी बहू है, इस गांव में तो ऐसी लंबी कोई नहीं है। कमला ने एक अच्छा दिन देखकर निर्मला और सुरेश की शादी करवा दी। कमला निर्मला को बहुत प्यार करने लगा। कुछ दिन बीत गए। निर्मला इतनी लंबी होने के लिए उसे हर काम में तकलीफ होता था। जब कमरे में जाती थी या निकलती थी, दरवाजे से टकराती थी। खाना पकाते वक्त उसे बहुत झुककर काम करना पड़ता था। निर्मला की लंबाई से पूरे गांव में सिर्फ निर्मला की ही चर्चा होने लगी और ये सुनकर कमला को बहुत अच्छा लगता था, पर कोई कोई मजाक भी करता था तो कमला जाके उन्हें मना भी करती थी। ऐसे ही दिन बीतता गया।
अचानक एक दिन कमला का छोटा बेटा देवेश ने किसी को कुछ भी बिना बताए एक नाटी लड़की पूजा से शादी करके घर ले आया।
माँ, कहाँ हो तुम?
अरे देवेश, तुम और तुम्हारे साथ ये नाटी सी लड़की कौन है? क्या तुमने शादी कर लिया?
हाँ माँ, ये पूजा है, मैं उससे शादी कर ली।
ये कैसी लड़की है, इतनी नाटी सी, इतनी छोटी सी। तुम्हें कोई और लड़की नहीं मिली क्या?
ऐसा मत बोलो माँ, ये बहुत अच्छी लड़की है, घर का सब काम करती है और पढ़ाई में भी बहुत अच्छी है।
मेरे दोनों बेटे ने तो हद ही कर दी। मेरी एक बहू है खंबे जितनी लंबी और दूसरी लिलीपुट जितनी छोटी नाटी। ठीक है, शादी कर ही लिया है तो घर में लेकर आओ। देवेश पूजा को कमरे में ले गया। पूजा को निर्मला से दिखने में अच्छी थी और इस बात से निर्मला को जलन होती थी। एक दिन, छोटी बहू पूजा, मेरा कमरा बहुत गंदा हो गया है, थोड़ा साफ कर देना जरा। ठीक है माँ जी। पूजा अपनी सास की कमरा साफ करने जाता है, लेकिन पूजा नाटी होने की वजह से सीलिंग तक पहुंच नहीं पाती है और रोती रहती है। तभी निर्मला आकर बोलती है, अरे हट रे नाटी, तू है ही इतनी छोटी सी, तू क्या काम करेगी? तू हट, मैं काम कर देती हूँ। मेरी हाइट देखी है, ऊंची सीलिंग तक पहुंच जाऊंगी। ये कह के निर्मला पूजा को हटा के सास के कमरे की साफ सफाई कर दी। अगले दिन सुबह निर्मला उसकी दोनों बहू को लेकर मॉर्निंग वॉक पे जाने लगे। तभी रास्ते में एक पेड़ में बहुत सारे फल देखकर निर्मला ने कमला से कहा, माँ जी, क्या आप फल खाएंगी? हाँ, क्यों नहीं। रुकिए, मैं अभी पेड़ से तोड़कर देती हूँ। निर्मला लंबी होने के कारण हाथ से ही फल तोड़ के कमला को दी और कमला ने खा के बोली, बड़ी बहू, तुम कितनी अच्छी हो, तुम्हारा तो कोई जवाब ही नहीं। तुम्हारी लंबाई कितनी काम में आती है और ये छोटी बहू इतनी नाटी है कि कोई भी काम नहीं कर पाती है। मैं क्या करूंगी इसकी। कमला की ऐसी बात सुनकर नाटी बहू पूजा को बहुत बुरा लगता है और वो रोती हुई घर वापस चली जाती है। निर्मला भी हमेशा पूजा को नाटी बोलकर चिढ़ाती रहती है। और एक दिन निर्मला बोली, अरे मेरी लंबाई तो किसी काम में आती है, लेकिन तुम इतनी नाटी हो कि तुमसे तो कोई काम भी ठीक से नहीं होता है। अब तो माँ जी भी मुझे तुमसे ज्यादा प्यार करने लगी है, अब तुम क्या करोगी?
कमला भी अब पूजा से निर्मला को ज्यादा पसंद करने लगी थी। पूजा को ये सब बात बहुत बुरा लगता था और उसने सोचा कि फिर से पढ़ाई चालू कर देगी। जैसा सोच वैसा काम। पूजा ने पढ़ाई शुरू कर दी और नौकरी की पढ़ाई करने लगी। पूजा बचपन से ही पढ़ाई में बहुत अच्छी थी। पूजा ने जी जान लगाकर पढ़ाई की और नौकरी की परीक्षा पास कर गई और एक अच्छी सी कंपनी में नौकरी भी मिल गई। इस सारे गांव में फिर से चर्चा होना शुरू हो गया, लेकिन इस बार पूजा की नौकरी को लेकर। तभी पूजा घर आती है। पूजा थी बहुत शांत किस्म की लड़की। ये लो माँ जी, मिठाई खाओ, मुझे एक अच्छी नौकरी मिल गई है। अब तुम्हें और बड़ी दीदी को कोई काम करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तुम्हारी उम्र हो रही है और निर्मला दीदी भी इतनी लंबी होने की वजह से काम करने में तकलीफ होती है और मैं भी कोई काम ठीक से नहीं कर पाऊंगी। मैं एक काम करूंगी, एक काम करने वाली बाई रख लूंगी। छोटी बहू, मैंने तुझसे इतना बुरा बर्ताव किया, फिर भी तूने हमारे बारे में इतना सोचा है। हाँ पूजा, मैंने भी तो तुम्हें कितना उल्टा सीधा बोला है, कितने बार ताने भी मारे हैं, फिर भी तुम हमें इतना प्यार करती हो, हम लोगों की इतनी फिक्र है तुम्हें। माँ जी, कोई लंबा या नाटी अपनी मर्जी से तो नहीं होती है ना। भगवान जिसे जैसा बनाना चाहे वो वैसा ही होता है, इसमें हमारी कोई हाथ नहीं होती। और हर इंसान की कोई एक खूबियाँ होती है। जैसे निर्मला दीदी लंबी होने के लिए बहुत फायदा होता है, इसीलिए किसी भी इंसान को उसकी रूप या हाइट से नहीं देखना चाहिए, उसकी गुण से जानना चाहिए। हमें माफ कर दो बेटी। हाँ पूजा, हमें भी माफ कर दो, हमें शर्मिंदगी है अपने काम की वजह से। अब से तुम मेरी छोटी सी बहन हो, अब तुम्हें मैं कभी नहीं चिढ़ाऊंगी। उसके बाद से कमला अपने दोनों बेटे और दोनों बहुओं को लेकर खुशी से रहने लगे।
खाना तैयार है रोहित, जल्दी आ जाओ।
अरे माँ, अभी भी आप ही खुद ही सारा काम कर लेती हो। घर में तो आपकी लाडली बहू आ गई है, उसको भी तो बोलो थोड़ा काम करने के लिए।
अरे बहू इस घर में आए हुए एक हफ्ते भी नहीं हुआ है, बाद में तो उसे ही सारी जिम्मेदारी लेनी है। ऐसे ताने मत दो, अभी थोड़ा समय दो उसे।
जिसको मैं पसंद ही नहीं करता हूँ उसके बारे में अच्छा कैसे बोलूं?
फिर से वही बात, ईशानी बहुत अच्छी लड़की है बेटा, वो बहुत पढ़ी लिखी और समझदार है। वो लंबी है तो क्या हुआ, बहुत सारे गुण हैं उसमें। और इस दुनिया में तू ही अकेला इंसान नहीं है जिसकी बीवी लंबी है।
गुण का मैं क्या करूंगा? उसके साथ जब बात करने जाऊं तो मेरे गर्दन में दर्द शुरू हो जाता है। उसके सामने खड़ा रहूं तो खुद को बच्चा महसूस करता हूं। अगर मैं उसे लेकर बाहर कहीं जाऊंगा तो दोनों को साथ देखकर सब लोग मजाक उड़ाएंगे। मैं तो ये शादी करना ही नहीं चाहता था, लेकिन तुम्हारे जिद की वजह से मुझे ये शादी करनी पड़ी।
माफ कीजिए बहन जी, मेरा बेटा आपकी बेटी से शादी नहीं कर सकता।
हर बार लड़के वाले मुझे रिजेक्ट कर देते हैं, फिर भी तुम लोग मुझे लड़के वालों के सामने बैठा देती हो। अब मैं शादी करना ही नहीं चाहती हूँ। मैं कोई खिलौना नहीं हूँ जो सज धज कर हर बार लड़के वालों के सामने बैठूं।
अरे बेटी, ऐसे नहीं बोलते। एक दिन हर लड़की को ससुराल जाना पड़ता है। कुंवारी लड़कियों को जिंदगी में बहुत जिल्लत झेलनी पड़ती है।
क्यों माँ, बिना शादी किए क्या जिंदगी नहीं चलती है? मैं कोई नौकरी कर लूँगी और तुम लोगों का भी देखभाल कर लूँगी।
ये सब ठीक है, लेकिन शादी तो करना पड़ेगा। कोई तो जरूर होगा जो तुझसे शादी करने के लिए राजी होगा।
अरे रेखा, कैसी है? इधर से जा रही थी तो सोचा तुझसे मिलती चलूं। सालों गुजर गए हैं तुझसे बात किए हुए। अरे ईशानी बेटा, तुम कितनी बड़ी हो गई हो, बहुत सुंदर लग रही हो। क्या बात है, इतना सज धज कर कहीं जा रही हो?
और मत पूछ राधा, लड़के वाले देखने आए थे। लगता नहीं कि मेरी बेटी की कभी शादी हो पाएगी।
ऐसा क्यों बोल रही है तू?
मेरी लड़की बहुत लंबी है, 6 फीट से भी ज्यादा। इस वजह से जो भी उसे देखने आते हैं नापसंद करके चले जाते हैं।
लेकिन तेरी बेटी तो बहुत सुशील है, देखने में भी सुंदर है।
अच्छा ठीक है, तेरी बेटी को मैं अपनी घर की बहू बनाऊंगी।
लेकिन तेरा बेटा इस शादी के लिए मानेगा? पहले तो अपने बेटे से तो पूछ ले कि वो क्या चाहता है।
अरे तुझे उसकी फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तू बस देखता जा, मेरे जिद के आगे उसका नहीं चलता है। वो अपनी माँ की बात कभी टाल नहीं सकता।
नहीं माँ, मैं शादी हरगिज नहीं करूंगा।
तू किसी और से तो प्यार करता नहीं है, तो फिर इस लड़की से शादी करने में तुझे प्रॉब्लम क्या है?
इतनी लंबी लड़की को मैं अपनी बीवी नहीं बनाना चाहता हूं।
मुझे लगा था कि तुझ पर मेरा पूरा अधिकार है, इसलिए मैंने रेखा को वचन देकर आई थी। ठीक है बेटा, अगर तुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं तो मेरे साथ भी तेरा कोई नाता नहीं।
तुम जानती हो कि इस दुनिया में सबसे ज्यादा मैं तुमसे प्यार करता हूं, इसलिए तुम ये सब कर रही हो ना? ठीक है, तुम्हें जो ठीक लगे वही करो।
बस बेटा, अब गुस्सा छोड़। अब वो तेरी पत्नी है, उसका भला बुरा देखना अब तेरी जिम्मेदारी है। ये मेरा दावा है कि तू उसके साथ खुश रहेगा।
हाँ, शादी तो करवा ही दी है ना, अब क्या करूं?
तभी ईशानी मुस्कुराते हुए खाना लेकर अंदर आती है।
माँ जी, आपके बेटे को बोल दीजिए कि जब हम दोनों कहीं जाए तो मैं उसके पीछे पीछे चलूंगी, ताकि किसी को पता ना चले कि मैं उसकी पत्नी हूँ।
देखा बेटा, मेरी बहू कितनी समझदार है। अब तो मुस्कुरा दे, कुछ दिन बीतने दे, सब कुछ ठीक हो जाएगा। सुनो बहू, तुम तैयार हो जाओ, मेरे साथ बाजार जाना है। फिर सास बहू दोनों निकलते हैं बाजार के लिए। रास्ते पर उन दोनों को देखकर कुछ पड़ोसी उन लोगों का मजाक उड़ाते हैं।
वो देखो सब, रोहित की माँ अपनी लंबी बहू को साथ में लेकर घूमने जा रही है। लगता नहीं कि उसके घर में अब सीढ़ी की कोई जरूरत पड़ेगी।
आप सुन रही है ना माँ जी, ये सब मुझ पर मजाक उड़ा रहे हैं।
बोलने दो बहू, इन लोगों के बात पर ध्यान मत दो। जल्दी चलो, बाजार में बहुत कुछ खरीदनी है। कुछ दूर जाते ही, अरे बेटा क्या हुआ, इतना रो क्यों रहे हो?
वो देखिए ना आंटी, हमारा बॉल तालाब में गिरकर इतनी दूर चली गई है कि किसी का भी हाथ वहां तक नहीं पहुंच रहा है।
माँ जी, क्या मैं एक बार कोशिश करके देखूं?
क्यों नहीं बहू, जरूर जाओ। तब ईशानी अपना लंबा हाथ बढ़ाकर गेंद को पकड़ लेती है। सब बच्चे खुशी से चीख पड़ते हैं।
Thank you aunty.
आसपास के लोग भी ईशानी की तारीफ करते हैं।
आज बहुत अच्छा लग रहा है, मेरी वजह से सारे बच्चे कितने खुश हो गए हैं।
देखा बहू, कुछ भी बेकार नहीं होता है। आज तुम्हारी लंबाई के वजह से तुम ये कर पाई, लेकिन तुम थोड़ा भीग गई हो। तो चलो घर लौट चलते हैं, बाजार कल चले जाएंगे।
हाँ माँ जी, चलिए।
रोहित बेटा, दरवाज़ा खोल।
हाँ एक मिनट, अभी खोलता हूँ।
आज ईशानी के कारण कुछ बच्चे तालाब में गिरने से बच गए, इसलिए सब लोगों ने उसकी बहुत तारीफ भी की। कुछ दिन बाद रोहित के ऑफिस में एक पार्टी होने वाला होता है, लेकिन रोहित ईशानी को उस पार्टी में ले जाने के लिए राज़ी नहीं हो रहा था। लेकिन उसकी माँ ने रोहित को बहुत समझाया, तब वो ईशानी को ले जाने के लिए तैयार हो गया। जब रोहित ईशानी को पार्टी में ले गया, तब उसके दोस्तों ने लंबे बहू के वजह से रोहित का बहुत मजाक उड़ाता है।
अरे यार, अलादीन का चिराग लेकर ढूंढने से भी ऐसी पत्नी नहीं मिलती है, तुझे कहाँ से मिल गई? तू तो पैदल कम, इसकी गोद में ज्यादा घुमाकर। <laughs>
अचानक एक लड़की की चीखने की आवाज़ आने लगी।
रोहित, लगता है फ्लैट की बैल्कनी की तरफ कोई हादसा हुआ है, सब लोग उसी तरफ भाग रहे हैं। क्या हम लोग भी जाकर देखें?
हाँ हाँ चलो, देखते हैं क्या हुआ है।
अरे देखो देखो, एक लड़की लॉबी के रॉड से लटक रही है। कैसे हुआ ये सब?
ये लड़की तो अभी बालकोनी के किनारे बैठकर फोन पर बात कर रही थी, शायद पैर फिसल गया होगा और गिर गई होगी।
सब लोगों ने बहुत कोशिश की, लेकिन किसी के हाथ भी वहां तक नहीं पहुंच पा रहा था। ये देखकर ईशानी आगे आती है और अपना लंबा हाथ बढ़ाकर उस लड़की को पकड़कर उठा लेती है। सारे लोग तालियां बजाने लगते हैं।
Thank you madam, जो काम हम सब नहीं कर पाए वो आपने आसानी से कर दिया, और हमें माफ कर दीजिए, हमने आपके बारे में उल्टा सीधा कहा था।
अरे thanks की कोई ज़रूरत नहीं है, लड़की मुसीबत में थी तो मैंने बस उसकी हेल्प कर दी। मुझे अच्छा लग रहा है कि मेरे कारण उसकी जान बच गई। और रही माफ़ी मांगने की बात, तो इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, लेकिन आप लोगों को इस बात का एहसास है, यही बहुत बड़ी बात है।
वाह क्या बात है, मुझे तो अपनी बीवी पर गर्व हो रहा है। सच ईशानी, आज तुमने मेरा मन जीत लिया। आज से तुम सिर्फ मेरी माँ की बहू नहीं, मेरी पत्नी भी हो।
उस दिन से ईशानी और रोहित खुशी से अपना जीवन बिताने लगे।